पत्रों में श्रीकुष्णा जन्मभूमी और शाही इदगाह विवाद मामले में गुरुवार को कोट अपना फैसला सुना सकती है कोट इस विवाद में वकिल हरिशंगर जैन, विश्णु जैन और रंजना अक्नी होत्री के बाद पर अपना फैसला सुना सकती है दायर किये गए बाद में श्रीकुष्णा जन्मभूमी के 13.37 एकड़ भूमी को मुक्त कराने की मांग की गई है कट्रा केश्यो देव मंदिर के 13.37 एकड़ के परिसर के भीतर मस्जिद को हटाने की मांग करते हुए अलग-अलग हिंदु समुहक की और से पहले मथूरा की अदालटों में 10 अलग-अलग याचिका दायर की गई थी जिनके बारे में उनका दावा है कि मध्री को कुरुष्णा के जन्म स्थान पर बनाया गया मथुरा कोट में तायर याचिका में कहा गया है कि अधिकाँश हिंदु समुदाय का मानना है कि भगवान कुरुषने का जन्म उस्सस्थान पर हुआ था जहां मजजिद है गुरुवार को इस मामले में मथुरा की कोट में फैसला सुनाया जा सकता है वही पिछली सुनवाई के बाद इस मामले में कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रखा था ऐसे में गुरुवार को कोर्ट ये फैसला सुना सकती है कि वाद स्विकार होगा या नहीं बतादे कि मतुरा के सिविल जज्ज सिनियर डिविजन के यहां अरजी आई थी जिसमें मांग की गई है कि मतुरा की शाही इदगाह मजजित में मुलगर्भग रूह को सिल किया जाए जिस जगापर आने जाने पर रोख है उसकी उचित सुरक्ष व्यवस्था हो प्राचिन हिंदुधार्मिक चिन्नों और कलाकरूतियों को नश्ठ होने से बचाया जाए झाले जाए झाले जाए